दोस्तों नमस्कार। आज का जो टॉपिक है वो है महात्मा गांधी जी, जो अपने पढ़ रहे थे उसका सेकंड पार्ट। तो स्टार्ट करते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930। सबसे पहले बात करें अपने दांडी यात्रा की, तो महात्मा गांधी जी ने साबरमती आश्रम से 12 मार्च 1930 को इस यात्रा की शुरुआत की थी, जो कि 200 मील की दूरी को 24 दिन में पूरी करके 5 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचे थे। और इस यात्रा में कुल 79 लोग थे महात्मा गांधी जी के समेत, और अगर पूछे अनुयायी तो वो थे 78 और महात्मा गांधी जी के समेत 79। 6 अप्रैल 1930 को सुबह गांधी जी ने अपने हाथों से दांडी में नमक बनाकर नमक कानून को तोड़ा और नमक कानून को तोड़ने के साथ में सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। और इस आंदोलन की प्रकृति अहिंसात्मक थी और 1930 के पूरे साल तक ये आंदोलन चलता रहा था। जब ये आंदोलन चल रहा था 1930 के अंदर, तब इंग्लैंड में लेबर पार्टी की सरकार थी और प्रधानमंत्री जो थे वहाँ के वो थे रैमजे मैकडोनाल्ड। साइमन कमीशन की रिपोर्ट के आधार पर इंग्लैंड के पीएम ने यानी कि मैकडोनाल्ड ने लंदन में गोलमेज सम्मेलन बुलाने का निर्णय लिया। 1930 के अंदर पहला गोलमेज सम्मेलन बुलाया गया, लेकिन इस सम्मेलन का कांग्रेस के द्वारा बहिष्कार किया गया और ये सम्मेलन है वो असफल हो गया। और इस सम्मेलन में कुल 89 सदस्यों ने भाग लिया था। 5 मार्च 1931 को महात्मा गांधी और इरविन के मध्य दिल्ली में समझौता हुआ और इस समझौते की एक शर्त ये थी कि महात्मा गांधी जी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन जाएंगे और सविनय अवज्ञा आंदोलन को एक बार के लिए स्थगित करना पड़ेगा। 23 मार्च 1931 को <clears throat> Lahore की जेल में शाम को 7:30 बजे के आसपास भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दे दी गई थी। नवंबर और दिसंबर 1931 में गांधी जी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन के अंदर भाग लिया था, जिसकी अवधि थी चौरासी दिन। लेकिन यहाँ पर भीमराव अंबेडकर और जिन्ना के द्वारा अपने अपने वर्गों के लिए अलग अलग हितों की मांग की थी, जिस बात को लेकर गांधी जी बहुत क्षुब्ध होकर वापस लौट आए थे। इस वजह से जो दूसरा गोलमेज सम्मेलन था वो भी विफल हो गया था। 1 जनवरी 1932 को सविनय अवज्ञा आंदोलन पुनः शुरू किया गया था, लेकिन एक बार आंदोलन रुकने के बाद वापस उसी रूप में नहीं आता जो कि पहले वाले रूप में था, तो इसलिए इस बार इसको पूर्णतः समर्थन नहीं मिला और सविनय अवज्ञा आंदोलन एकमात्र आंदोलन था जो दो चरणों में चला था। इसी बीच 16 अगस्त 1932 को मैकडोनाल्ड ने इंग्लैंड की संसद में श्वेत पत्र की घोषणा की, जिसे कम्युनल अवार्ड या फिर सांप्रदायिक पंचाट भी कहा जाता है। और इसके अंदर ये कहा गया कि भारत में जितने भी वर्ग हैं उन सभी वर्गों को अलग-अलग निर्वाचन अधिकार देने की बात की गई थी। लेकिन 20 सितंबर 1932 को इसी कम्युनल अवार्ड या फिर सांप्रदायिक पंचाट के विरोध में पूना की यरवदा जेल के अंदर गांधी जी आमरण अनशन पर बैठे थे। तो ये पूछ सकते हैं कि महात्मा गांधी को किस जेल में डाला गया था, तो वो था पूना की यरवदा जेल। 26 सितंबर 1932 को एक पूना समझौता होता है महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच में। पूछ सकते हैं कि पूना समझौता किस किस के बीच में होता है, महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर। इसके तहत अंबेडकर ने सांप्रदायिक पंचाट के विरोध का निर्णय लिया और गांधी जी ने विधानमंडल के चुनावों, सरकारी नौकरियों और जितने भी एजुकेशन संस्था थी उनमें अनुसूचित जाति के लिए 18% आरक्षण देना स्वीकार किया। और फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर ब्रिटिश प्रांत, ब्रिटिश भारत के 11 प्रांतों में प्रांतीय चुनाव करवाए गए और इनमें से 11 प्रांतों में से 6 प्रांतों में कांग्रेस को बहुमत मिला था। और जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस ने 6 प्रांतों में सरकार बनाई, बम्बई, बिहार, उड़ीसा, संयुक्त प्रांत यानी कि यूपी वाला हिस्सा, मध्य प्रांत यानी कि एमपी वाला हिस्सा और मद्रास। और 28 महीने तक कांग्रेस ने शासन चलाया। इसी बीच एक सितम-, एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को जर्मनी के द्वारा पोलैंड पर आक्रमण किया गया। 3 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को पोलैंड के समर्थन में इंग्लैंड युद्ध में शामिल हुआ और अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस को अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय सेना को लड़ने के लिए जर्मनी भेजा गया और नवंबर उन्नीस सौ उनचालीस को <clears throat> छः प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने इस्तीफा दे दिया और इसी बीच इसी इस्तीफे के कारण प्रसन्न होकर मुस्लिम लीग ने 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को मुक्ति दिवस मनाया। 17 अक्टूबर 1940 को महात्मा गांधी की जी के द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया गया था और ये जो व्यक्तिगत सत्याग्रह है वो मुंबई के पवनार आश्रम से शुरू किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा।
इसके जो पहले सत्याग्रही थे वो थे आचार्य विनोबा भावे, जिन्होंने भूदान आंदोलन चलाया था, और दूसरे सत्याग्रही बने थे महात्मा गांधी के, वो थे जवाहरलाल नेहरू। मार्च 1942 के अंदर इंग्लैंड में पीएम बनते हैं विंस्टन चर्चिल, और चर्चिल ने क्रिप्स मिशन भारत भेजा, जिसके अध्यक्ष थे सर स्टेफोर्ड क्रिप्स, जिसके द्वारा दो प्रस्ताव रखे गए थे कि विश्व युद्ध के बाद भारत में संविधान सभा का गठन किया जाएगा और उस संविधान सभा के द्वारा निर्मित संविधान के तहत भारत का शासन चलाया जाएगा। और दूसरी, भारत की स्वतंत्रता के प्रश्न जो था कि भारत को आज़ादी मिलनी चाहिए, उस पर भी विचार किया जाएगा। लेकिन कांग्रेस के द्वारा इन दोनों को स्वीकार नहीं किया गया। गांधी जी ने इसे कहा उत्तर तिथि चेक यानी कि पोस्ट डेटेड चेक, और नेहरू ने दिवालिया बैंक का इसको घोषित किया। 14 जुलाई 1942 को वर्धा महाराष्ट्र में गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव रखा और 8 अगस्त 1942 को मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान, ये इस जगह का नाम है जिसे वर्तमान में अगस्त क्रांति मैदान कहा जाता है, यहाँ पर इस आंदोलन के प्रस्ताव को पारित किया गया और 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ। और गांधी जी ने यह कहा था कि मेरे जीवन का ये अंतिम संघर्ष होगा, और उन्होंने करो या मरो का नारा दिया। तो पूछ सकते हैं कि महात्मा गांधी जी ने करो या मरो का नारा किस आंदोलन के दौरान दिया? भारत छोड़ो आंदोलन। और आंदोलन के जैसे ही आंदोलन स्टार्ट हुआ तो पहले ही दिन जो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे जैसे महात्मा गांधी, सरोजिनी नायडू, इन दोनों को पूना के आगा खां पैलेस, ये जेल का नाम है, वहाँ पर रख दिया गया। और इस प्रकार ये महात्मा गांधी, सरोजिनी नायडू, ये दोनों को जेल में बंद करने के बाद ये भारत छोड़ो आंदोलन जो है वो नेतृत्व विहीन हो गया। 1944 तक ये आंदोलन लगातार चलता रहा, लेकिन धीरे धीरे आंदोलन का प्रभाव जो है वो कम हो गया। 1945 के अंदर विश्व राजनीति में जो परिवर्तन हुए थे, उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हुआ। अब जो 1945 में विश्व की राजनीति में जो परिवर्तन हुए कि उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक सेकेंड वर्ल्ड वॉर वो समाप्त हो गया और इस युद्ध की समाप्ति के बाद <clears throat> 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की गई, जिसके तीन उद्देश्य थे। मेन पर्पस कि विश्व में शांति की स्थापना करना, जितने भी विवाद या मसले थे उनका शांतिपूर्ण समाधान और मानव अधिकारों की रक्षा करना। यूएनए की स्थापना में तीन व्यक्तियों की भूमिका थी। एक तो रूजवेल्ट जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति थे, स्टालिन जो कि रूस के राष्ट्रपति थे और चर्चिल इंग्लैंड के पीएम थे।
जैसे ही उन्नीस सौ अक्टूबर 1945 में इंग्लैंड में सत्ता का परिवर्तन हुआ तो कंजर्वेटिव पार्टी के स्थान पर लेबर पार्टी की सरकार बनी, यानी कि चर्चिल के स्थान पर इंग्लैंड के पीएम बनते हैं क्लीमेंट एटली। और जनवरी 1946 में इंग्लैंड की संसद के द्वारा ये घोषणा की गई कि भारत के लोग अपना संविधान खुद बनाएंगे, जिसके लिए एक संविधान सभा बनाई जाएगी। और इसीलिए 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन पैथिक लॉरेंस की अध्यक्षता के अंदर भारत आया, जिसमें टोटल तीन सदस्य थे, A B Alexander, Pethick Lawrence और स्टेफोर्ड क्रिप्स, जिसका अध्यक्ष कौन थे? Pethick Lawrence। और 16 मई 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन की जो रिपोर्ट थी वो प्रकाशित हुई थी और जुलाई 1946 में संविधान सभा के चुनाव करवाए गए। कांग्रेस को स्पष्ट बहुमत मिला, यानी कि टोटल दो सौ छियानवे सीटों में से 211 सीटें मिली थी कांग्रेस को। मुस्लिम लीग नाराज़ हुई थी। 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया। इससे पूरे भारत में सांप्रदायिक दंगे फैल गए थे और इसी वजह से फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में इंग्लैंड की संसद में क्लीमेंट एटली ने घोषणा की कि जून 1948 से पहले पहले भारत को स्वतंत्र <clears throat> कर दिया जाएगा। लेकिन मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में वेवेल के स्थान पर लॉर्ड माउंटबेटन गवर्नर जनरल बने और 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना प्रकाशित की गई और 15 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को कांग्रेस ने इस योजना पर हस्ताक्षर कर दिए थे और 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटेन की संसद में योजना को प्रस्तुत किया गया और 14 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटेन के दोनों संसद में योजना पारित की गई थी। 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इंग्लैंड के सम्राट ने योजना पर हस्ताक्षर कर दिए। अब माउंटबेटन योजना थी वो बन गई भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। और इसी के साथ में 13 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कराची में मोहम्मद अली जिन्ना को पाकिस्तान की सत्ता सौंप दी गई, यानी कि पाकिस्तान को भारत से अलग कर दिया गया। और 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को दिल्ली में जवाहरलाल नेहरू को भारत की आज़ादी का घोषणा पत्र दे दिया गया और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत स्वतंत्र हुआ। 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की आज़ादी की पूर्व संध्या पर लाल किले से नेहरू ने देश के नाम एक संबोधन दिया, जिसे कहा जाता है ट्रस्ट विद डेस्टिनी। और आज़ादी के समय महात्मा गांधी जो थे वो पूर्वी भारत में जो कलकत्ता के आसपास वाला क्षेत्र है वहाँ पे पैदल भ्रमण कर सांप्रदायिक दंगों को रोकने का प्रयास कर रहे थे और इसलिए माउंटबेटन ने महात्मा गांधी जी को वन मैन आर्मी कहा था। और 30 जनवरी 1948 को नथुराम गोडसे ने दिल्ली में महात्मा गांधी जी की गोली मारकर हत्या कर दी थी।
महात्मा गांधी जी का जो समाधि स्थल है वो है राजघाट दिल्ली के अंदर। इनकी आत्मकथा है, आत्मकथा माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, वो महात्मा गांधी जी ने गुजराती भाषा में लिखी, जिसका महादेव देसाई ने अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किया था। महात्मा गांधी जी के जो दो समाचार पत्र हैं वो है यंग इंडिया और हरिजन। और दक्षिणी अफ्रीका में इन्होंने इंडियन ओपिनियन अखबार चलाया था। इनका जो प्रिय भजन है वो नरसिंह मेहता के द्वारा गाया गया है, वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीर पराई जानिए। 2009 के अंदर यूएनओ ने 2 अक्टूबर को विश्व अहिंसा दिवस मनाने का निर्णय लिया गया। इनकी जो उपाधियां थी वो है राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, महात्मा रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था, और रविंद्रनाथ टैगोर को महात्मा गांधी ने क्या कहा था? गुरुदेव। देशद्रोही फकीर है वो कहा था विंस्टन चर्चिल ने, और बापू कहा था जवाहरलाल नेहरू ने। महात्मा गांधी जी के नाम पर दो बुक है famous, Gandhi on non violence ये थॉमस मैटन की लिखी हुई है, और the life of Mahatma Gandhi Louis Fischer की लिखी हुई बुक है महात्मा गांधी जी के ऊपर। तो ये था महात्मा गांधी का वीडियो। तो I hope आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें। Thank you.